ये वीडियो जो है वो कट ऑफ के रिगार्डिंग बात हो रही है सी एच एस एल 2019 के। मैंने वादा किया था आपसे कि कट ऑफ का वीडियो जल्दी ही आएगा, तो ये पूरा डिटेल वीडियो है, कट ऑफ क्या हो सकती है, क्या-क्या पैरामीटर उस पर ध्यान रखे गए हैं और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जब आपका होगा तो आप कैसे पोस्ट सही से भर पाओ उसके रिगार्डिंग भी थोड़ी हम बात करेंगे, राइट। जिन लोगों का लिस्ट में नाम है टाइपिंग रिजल्ट के, आप सभी लोग एलिजिबल हो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने के लिए। आपके मन में ज़रूर ये होगा कि मेरे नंबर कम है तो क्या मैं जाऊँ कि ना जाऊँ। तो यार एक चीज़ आप जान लीजिए, अगर आप नए हो, फर्स्ट टाइमर हो, तो जो भी नंबर आपके हैं, अगर आपका नाम है लिस्ट में तो आपको जाना चाहिए, क्योंकि कई सारे चीज़ें होती हैं जो हमें नहीं पता है कि हमारे डॉक्यूमेंट्स में ये गलती है वो गलती है, और आप जाते हो तो क्लियर हो जाती है वहाँ पर, तो आगे नेक्स्ट राउंड में आपको वो हेल्प करता है, राइट। देखिए टेन प्लस टू वाली जो वैकेंसी चार्ट होती है उसमें बहुत कन्फ्यूज़न रहता है कि पोस्ट का ऑर्डर कैसे भरा जाए, कौन सी पोस्ट कहाँ रहती है, कहाँ कैसे उसकी एलोकेशन करा जाता है। तो उसके रिगार्डिंग पूरा डिटेल वीडियो जल्दी आपको मिलेगा और वो सब कुछ मैं क्लियर कर दूंगा, परेशान होने की उसकी ज़रूरत नहीं रहेगी। उस पर काम हो रहा है, जितनी भी स्टेट वाइज मिल पाई है पूरी कोशिश की जाएगी आप तक शेयर कर दी जाए। और 2018 सी एच एस एल में लोगों की पोस्टिंग कहाँ कहाँ हुई है, किस बेसिस पे हुई है, राइट, क्या क्या गलतियाँ हुई हैं उसमें। जैसे अभी पीए में देखा आपने कि जिन्होंने यू आर से क्लियर कर लिया था उनको यू आर के हिसाब से एलोकेशन कर दिया, वो सारा कुछ मैं इसमें डिस्कस करूंगा, राइट। तो बने रहना आप आगे तक। चलिए अब हम बात करते हैं कि कट ऑफ निकालते वक्त हमने क्या ऐसे ही मुंह उठा करके बना दिया कट ऑफ कि कुछ बातें ध्यान में रखी गई। तो देखो यार बहुत सारी चीज़ें हैं, अगर मैं बहुत सारा चीज़ें डेटा दिखा दूँ आपको तो कन्फ्यूज़न बहुत रहता है। सबसे खास बात ये रहता है कट ऑफ एक ऐसा पॉइंट है कि आपको जितना ज़्यादा डेटा दिखाया जाए आप उतने कन्फ्यूज होते चले जाते हो। तो सिंपल सिंपल रखते हैं इसको, क्या क्या चीज़ें ध्यान में रखी गई हैं जो ज़रूरी है आपके लिए कि नंबर ऑफ़ वैकेंसी आपको पता है कि वैकेंसी के हिसाब से ही आपको नौकरी मिलनी है, राइट। वैकेंसी चार्ट आपके पास है, उसको ध्यान रखा गया है। कितने स्टूडेंट पास किए गए हैं, रेशियो ज़रूरी ध्यान रखना होता है। कई बार हमने देखा है कि नंबर ऑफ़ स्टूडेंट ज़्यादा पास कर देते हैं तो कट ऑफ का कुछ अलग ही सीन रहता है। कई बार cut off number of student कम पास करते हैं तो बाउंड्री वालों का भी सिलेक्शन हो जाता है, ये भी ध्यान रखा गया। पिछले साल का ट्रेंड बहुत ज़रूरी होता है एसएससी में कि लास्ट ईयर के कट ऑफ कैसे जा रहे हैं, क्या रेशियो है उनमें, बहुत हद तक सिमिलैरिटी रहती है। साथ में कंपटीशन का लेवल भी ध्यान में रखा गया है। ये भी ध्यान में रखा गया है कि जो ये टेन प्लस टू की जॉब होती है, लोग जब तैयारी करते हैं एसएससी की तो मेन ड्रीम रहता है सीजीएल या बड़ी ग्रेड पे की जॉब की, राइट। लेकिन एक बैकअप के लिए कि कोई एक जॉब सिक्योर कर ले, हम फॉर्म भर देते हैं। देखा गया है कि जब सीजीएल अठारह की ज्वाइनिंग नहीं हुई थी तो उसी बीच में इनका भी ये भी एग्ज़ाम हो गया, तो लोग दे देते हैं इस एग्ज़ाम्स को, राइट। और जब ज्वाइन करने की बारी आती है तो हाई ग्रेड पे की ही जॉब देखते हैं, राइट। तो ये भी ध्यान में रखा गया है कि एक बैकअप पोस्ट है, तो जिनका ऑलरेडी हो रखा है सीजीएल में या फिर सीजीएल नाइनटीन में होगा, अगर रिजल्ट जल्दी आ जाता है तो अभी कोर्ट केस चल रहा है, लेकिन सीजीएल अठारह के भी काफ़ी कैंडिडेट हैं इसमें, रिपीटर है, वो भी ध्यान में रखा गया, राइट। ये भी ध्यान में रखा गया है कि लोग पीएस से अच्छी जॉब एलडीसी को मानते हैं बिकॉज़ वो डेस्क जॉब है पीए में पब्लिक डीलिंग होती है। लेकिन कई सीन में ये भी देखा गया है कि लोग जिनके नंबर अच्छे होते हैं वो होम पोस्टिंग के लिए, चाहे फीमेल कैंडिडेट हो चाहे मेल हो, पीए को भी ऊपर रख लेते हैं ताकि उनको रैंक के हिसाब से एलोकेशन होने पर होम पोस्टिंग मिल जाए, ये भी ध्यान में रखा गया है। इससे भी कट ऑफ पर फ़र्क पड़ता है। अगर ज़्यादा स्कोरर वालों ने पीए को प्रेफरेंस दी और एलडीसी को नीचे रखा तो एलडीसी और पीए के बीच में गैप्स कम हो जाते हैं। और अगर ये जनता ज़्यादा हो गई तो ऐसा भी हो सकता है कि एलडीसी की कट ऑफ कम आ जाए पीए की, लेकिन पीए की वैकेंसी ज़्यादा रहती है इसलिए ये गैप कम नहीं रहता है आपका। सबसे कम कट ऑफ आप पीए का ही देखते हो। आपने अगर 18 वाला देखा हो तो गैप बहुत कम था एलडीसी और पीए के बीच में, रीज़न यही था कि बल्क में लोगों ने पीए को ऊपर रख दिया। उसके अलावा रैंक किस रैंक तक मिली पोस्ट 18 वाले में, क्योंकि रैंक भी एक मैटर रहता है। होता क्या है कि देखो रैंक को लेकर आप बड़ा परेशान रहते हो कि मेरी इस नंबर पर क्या रैंक है। सीजीएल में तो हम थोड़ा बहुत आइडिया लगा लेते हैं, पीडीएफ बना लेते हैं। टेन प्लस टू के लेके लड़ना मत आप इसको बवाल की मेरी कितनी रैंक है, मेरी रैंक बता दीजिए। आप रैंक को लेकर ना एक हम मोटा मोटी अंदाज़ा लगा लेंगे और क्या मैं पैरामीटर रख रहा हूँ वो सब ध्यान से समझना, ठीक है। यार एक रिक्वेस्ट है आप सभी लोगों से, सब्सक्राइबर को लेके नहीं है। रिक्वेस्ट ये है कि अगर आप या कोई आपके जानने वाला अगर ऑलरेडी किसी अच्छी पोस्ट पर हो, इस बात को ध्यान से समझ लो आप, और आप मेरी अगर बात मानते हो तो इसको ज़रूर दिल पे लेना आप, बिकॉज ये वाकई बहुत सीरियस कंसर्न है कि अगर आप किसी अच्छी पोस्ट पर हो सीजीएल के, या आप मान लीजिए कि इस पोस्ट को नहीं लेना चाहते हो या कुछ ही पोस्ट लेना चाहते हो, तो केवल वही भर के आइए, नहीं लेना है तो पोस्ट ख़राब ना करिएगा, क्योंकि यार वाकई बहुत लोग दिक्कत में हैं, बहुत परेशान हैं, क्योंकि आप सिर्फ पेपर देते हो और आप एक सिर्फ पोस्ट लेकर के आप ये लिख देते हो कि चलो मैंने ये लिया छोड़ दिया, लेकिन जिनके छूटती है ना नौकरी, आप नहीं, आप टेन प्लस टू में जिनका रह गया ना, अब अभी तक मेरी हिम्मत मैसेज पड़े हुए हैं, अभी तक लोग कोशिश करते हैं कि बात कर ले कम से कम फ़ोन करके, हम नहीं कर पाते यार। मैं तो वो जो रिजल्ट आया था सी एच एस एल अठारह का, जो कट ऑफ गया था, वो सब हम बात करेंगे उस पर, वो चीज़ हमारे दिमाग से भी नहीं उतरती है, राइट। तो प्लीज़ इस बात को ध्यान रखिएगा कि पूरी, तो यार ज़रूरी है कि आप अगर किसी ऑलरेडी पोस्ट पर हो तो इस चीज़ को दूसरों लोगों तक भी शेयर करो, और ज़रूरी मैटर है, इस बात को ध्यान रखिएगा, राइट। क्योंकि मेरा मानना है कि अगर किसी को फ़र्क नहीं पड़ता तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर किसी को फ़र्क पड़ता है तो इससे बहुत फ़र्क पड़ता है। बात आपको समझने में थोड़ा लगेगा टाइम, लेकिन ये ज़रूरी चीज़ है, राइट। आते हैं कट ऑफ के ऊपर, राइट। हम ये बात करते रहेंगे डीवी तक, पूरी कोशिश रहेगी। देखो अब आते हैं कट ऑफ पर। देखो मैंने दो डेटा उठाया है, पहले हम दो डेटा क्या, डेटा एक ही है अठारह वाला टेन प्लस टू का, सीधा हम पहुंच जाएंगे उन्नीस पर, बहुत ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। कुछ डेटा लिखा हुआ है वो फटाफट बता देता हूँ है क्या चीज़, आपको मिल जाएगा। ये देखो यू आर का है, ये ओ बी सी का है, एस सी एस टी का लिखा हुआ है, और ये जो एल डी सी और ये पी ए एस है, ये मैं आपको समझाता हूँ ये क्या है। देखो ये एल डी सी की वैकेंसी है, जो ऊपर वाला लिखा हुआ है कि इतनी वैकेंसी थी, पी ए एस ए की हर कैटेगरी में कितनी वैकेंसी है वो लिखी हुई है, आप देख पा रहे होगे, राइट। ये जो मैं सर्कल में कर रहा हूँ। और ये जो नीचे लिखा हुआ है ये क्या है, ये जो नीचे लिखा हुआ है आपका, ये उस पोस्ट को पाने के लिए लास्ट कट ऑफ कितना गया था, यानी 213 नंबर वाले को एलडीसी की एक पोस्ट मिल गई थी, मैंने रफ आइडिया लगा लिया, 212 वाले का मिल गया था पीए से, राइट। तो ये आप नंबर समझ पा रहे होगे, राइट, कि इस नंबर पर, इस नंबर पे आपको एक पोस्ट मिल गई एलडीसी की। और अब इसमें यार हो सकता है कि ओबीसी वाला मुझे लग रहा था, मैं टाइपिंग कर रहा था तो दिक्कत हो सकती है आपको, क्योंकि जो एलडीसी उठाया मैंने वो मिनिस्ट्री ऑफ वो वाला था, डिफेंस वाला था, आर नेवी वाला था आपका, क्योंकि नेवी वाले को लोगों ने नीचे भरा था आपका। तो ये, ये रीज़न था आपका, ये कट ऑफ का मैंने रख दिया यहाँ पर, आप देख सकते हो इसको। और ये आप वैकेंसी चार्ट उठा, वो कट ऑफ चार्ट उठा करके अठारह का देख सकते हो। अब आते हैं कि यार ये तो डेटा था, आपने बता दिया, आगे बताओ है क्या। देखो ये टीयर टू का कट ऑफ है, ये टीयर टू का कट ऑफ जैसे अभी आया है आपका कि ये कट ऑफ है आपका, इतने लोग बुलाए गए हैं, ये वो है। तो 190 नंबर से ऊपर साढ़े पाँच हज़ार यू आर के कैंडिडेट थे। अब देखो यार यू आर लिखा रहता है और उस पर स्टार बना रहता है, उसके नीचे ब्रेकअप, ब्रेकअप करके रहता है। ब्रेकअप मतलब कि इस साढ़े पाँच, मतलब ये जो 190 नंबर का मार्क्स है, इससे ऊपर अदर कैंडिडेट की, अदर कैटेगरी के कितने कैंडिडेट अवेलेबल है। तो इसमें देखो ये ओबीसी का है, ये एससी का है, ये एसटी का है। तो 167 से ऊपर तो ओबीसी के बहुत सारे कैंडिडेट थे, एक से ऊपर बहुत सारे कैंडिडेट थे एससी के, 134 से ज़्यादा थे एसटी के। लेकिन जो 6.8 ओबीसी के हैं, 1.3 जो एससी के हैं, 445 एसटी के, इन लोगों ने 190 नंबर से ज़्यादा मार्क्स गेन करा हुआ था, राइट। तो अब सीधी सी बात है कि मान लो कि अगर 1500 वैकेंसी है तो जो 190 नंबर से ऊपर होंगे उन्हीं के चांसेस होंगे, राइट। मैं 1500 में हज़ार बता रहा हूँ, 1500 छोड़िए, हज़ार वैकेंसी है। एससी के मान लो कि वन पॉइंट थ्री थाउजेंड तेरह सौ कैंडिडेट एक सौ नब्बे नंबर से ऊपर है, तो सीधी सी बात है यार कि 190 नंबर से ऊपर वालों का ही सिलेक्शन होगा। तो ये कुछ कट ऑफ जो डेटा था इसको देख लीजिए आप। अब सवाल उठता है कि यार इससे क्या आप निकालोगे कंक्लूजन। देखो हम कंक्लूजन क्या निकालें, ध्यान समझना। देखो साढ़े पाँच हज़ार बच्चे पास किए गए थे, जो लास्ट बच्चा पाया है 213 या 212 हम पकड़ लें, तो यहाँ तक करीब तीन हज़ार, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट तीन हज़ार रैंक तक लोगों को पोस्ट मिली है यूआर कैंडिडेट में। इकतीस सौ रैंक आप देखोगे यूआर की, आप अगर पीए वाली लिस्ट चेक करोगे, पीए की कट ऑफ सबसे कम गई थी, तमिलनाडु रीजन में चेक करोगे तो इकतीस सौ रैंक के आसपास गई थी। अब सवाल ये उठता है कि उन इकतीस सौ में तो ओबीसी के भी कैंडिडेट यूआर की सीट ले लेंगे, बिल्कुल सीधी सही बात है। कुछ कैंडिडेट एस सी के होते हैं, एस सी के कम होते हैं, ओबीसी के भी कैंडिडेट ज़्यादा होते हैं। तो वो मैंने कहा ना सारी बातें ध्यान रखी गई, आप ऐसे उठा के मत बोलने लग जाना, ठीक है, मुझे यार ये ऐसे बता दिया आपने। तो मेरे कहने का ये मतलब है कि यहाँ से अगर आप तीन हज़ार कैंडिडेट निकालते हो या पैंतीस सौ कैंडिडेट निकालते हो, राइट, क्योंकि साढ़े तीन है, क्योंकि कुछ बंदे स्किप भी कर देते हैं डीवी, राइट, कुछ लोग पोस्ट नहीं भरते जो एज क्राइटेरिया होता है, तो आप मान के चलोगे कि यहाँ से कम से कम यूआर के दो हज़ार कैंडिडेट बाहर हो गए।
राइट। और 2000 कैंडिडेट बाहर हो गए तो 190 से 213 या 212 तक के बीच में करीब 20 नंबर का डिफरेंस आ गया मार्क्स का। यानी कहने का सीधा सीधा मतलब ये है कि जो बच्चे टीयर टू में पास हुए थे यूआर कैंडिडेट से, कैटेगरी से, उनको एक पोस्ट लेने के लिए कम से कम 20 नंबर का जंप लेना पड़ा, जिसमें 20 नंबर में एटलीस्ट 2000 के आसपास कैंडिडेट एलिमिनेट हुए, तब जाकर के उनको पोस्ट मिल पाई। एक कोई भी पोस्ट, चाहे एलडीसी की बात कर लें चाहे पीएस से, क्योंकि गैप बहुत कम था। और ये भी इस बार भी ऐसा ही होगा कि होम पोस्टिंग की लोगों को रहती है लालच, इस वजह से लोग इसको ऊपर भरते हैं। अब ये समझ लेते हैं कि यार ये क्या है, ये गैप कैसे है। तो आपको मैंने हमेशा अपना कट ऑफ में बताया कि एसएससी में एक रेशियो चलता है कट ऑफ का, गैप का। तो देखो ये जो गैप निकाला गया है वो किसका गैप निकाला गया है, छः से सात नंबर है आपका ओबीसी का यूआर के उससे। जैसे देखा जाए अगर हम यहाँ पर तो 206 नंबर है एलडीसी का, तो छः या सात नंबर आप ऐड कर दोगे तो पहुँच जाओगे यूआर के कैंडिडेट उस पर कट ऑफ पर। बीस से बाईस से पच्चीस नंबर तक का रहता है यूआर से और एससी के बीच में रहता है आपका। अगर आप सीजीएल देखते हैं तो साठ नंबर तक का गैप रहता है ये। यहाँ पर ये दो सौ तीन सौ नंबर का ही केवल पेपर है, तो बाईस से पच्चीस नंबर का रहता है। और एससी और एसटी के बीच में केवल दस नंबर का गैप देखा जाता है, दस से बारह नंबर का। तो जो गैप का रेशियो मेंटेन किया गया है ओबीसी और यूआर के बीच में छः से छः से सात नंबर का, और यूआर और एससी के बीच में बाईस से पच्चीस नंबर का, और उसके बाद आपका दस से बारह नंबर का एससी और एसटी के बीच में, राइट। यार अब मैं यहाँ पर एक चीज़ बता दूँ, हम लोग हमने जो प्रेडिक्शन करा था C G L C H S L दो हज़ार अठारह में सभी का प्रेडिक्शन गलत गया था, ये मैं बात मानता हूँ। और सबसे ज़्यादा जो दुख हुआ था वो इसी को लेके हुआ था। मिस्टेक क्या हुआ, सबसे गलती क्या हुई कि जो पाँच हज़ार कैंडिडेट एडिशनल पास किए एसएससी ने, हुआ क्या था, एक यूएफएम का केस चल रहा था, वो सीजीएल पे भी लगा के लगने वाला है। एक कमेटी बैठी और बाद में कमेटी ने कहा कि इनको वन टाइम रिलैक्सेशन दे दिया जाता है, और फिर साढ़े चार हज़ार के आसपास कैंडिडेट पास किए गए। वो जब साढ़े चार हज़ार कैंडिडेट एक्स्ट्रा एंटर हुए ना, वो दस नंबर कट ऑफ बढ़ा के चले गए, और फिर वो कोई समझ में किसी को नहीं आया। बाद में जब रिजल्ट आया तो चीज़ें समझ में आई, तो वो एक चीज़ मिस हुई थी लोगों के दिमाग में, राइट। चलो वो कोई बात नहीं है, तो हम ये लेके चलते हैं। अब देखो यार यहाँ पर मैं आपको जो डेटा दिखा रहा हूँ वो समझ लो नाइनटीन वाला। अब देखो यहाँ पर आपको रैंक का या बीस नंबर जो मार्क्स बताया है वो लेके बवाला होगा, वो मैं समझ रहा हूँ, क्योंकि हर बात पे आर्गूमेंट रहता है हमारा, सबके अपने अलग अलग थॉट्स होते हैं। मेरी बातें थोड़ा समझ लीजिए आप, दो मिनट और सुन लीजिए। ये है इनके कट, वो वैकेंसी है, वैकेंसी कम है कंपेयर टू अठारह के, वैकेंसी कम रहती है तो कट ऑफ हाई जाता है, ये हम सब जानते हैं। कट ऑफ वैकेंसी आप देख लीजिएगा एलडीसी और इसका, एलडीसी की वैकेंसी काफ़ी कम है, पीए की वैकेंसी हर बार ज़्यादा रहती है, इस बार भी है आपका। देखो 222 कट ऑफ गई है, जिसमें चार दशमलव छः थाउजेंड, साढ़े चार हज़ार छः सौ कुछ बच्चे यूआर के हैं, और सिमिलरली अदर कैटेगरी के देख सकते हो। अब अदर कैटेगरी में जो ये 5.6 है मैं फिर क्लियर कर देता हूँ, ये पाँच दशमलव छः ऐसे बंदे हैं जिनके मार्क्स 222 से ज़्यादा हैं, 811 बच्चे ऐसे हैं जिनके मार्क्स 222 से ज़्यादा हैं, राइट। और ये हैं 218 बच्चे जिनके मार्क्स इससे ज़्यादा है, right. You are category star लगे होते हैं, नीचे लिस्ट लिखा होता है, ये समझना जरूरी है आपको।
तो अब हम बात करते हैं कि हम कट ऑफ जब पहुँचेंगे तो क्या इसमें भी देखा जाए वैकेंसी तो करीब तेईस सौ के आसपास, चौबीस सौ के आसपास आ रही है। हम मान लेते हैं कि दो तीन सौ लोग नहीं जाते, तीन सौ वर्ष केस लेके चलते हो आप, तो आप मान लीजिए छब्बीस सौ, तभी तो दो हज़ार बच्चे छटेंगे आपके, चार हज़ार छः हैं, राइट, क्योंकि इसमें यू आर वाले भी हैं, जो you are O B C वाले भी हैं जो यू आर में आएंगे। तो अगर दो हज़ार बच्चे हटाने तो क्या हमें फिर से बीस नंबर कम करने पड़ेंगे? तो देखो नहीं यार, बीस नंबर मेरे हिसाब से नहीं कम करने पड़ेंगे। रीज़न समझो, आपको पता होना चाहिए कि जब मार्क्स आपके ना क्लोज जाता है, जैसे मान लीजिए कि आपके दो सौ बाईस है, आप जैसे दस नंबर बढ़ोगे तो जब हायर रैंक की तरफ जाते हैं तो ये गैप थोड़ा बढ़ता चला जाता है। जैसे आप दो सौ चालीस पचास के बीच में आओगे तो आपका गैप ज़्यादा रहता है, आपका मतलब रैंक का गैप ज़्यादा रहता है। लेकिन आप दो सौ बाईस के क्लोज में रहते हो, दो सौ बाईस से तीस के बीच में जाओगे तो वहाँ पर डेंसिटी ज़्यादा रहती है, नंबर ऑफ कैंडिडेट आपको ज़्यादा मिलते हैं। तो मेरे हिसाब से बीस नंबर का गैप नहीं जाना चाहिए, मेरे हिसाब से पंद्रह नंबर का गैप आप देख सकते हो किसके बीच में, जो कट ऑफ गई है वहाँ से एक पोस्ट लेने के लिए। मेरे को जहाँ तक समझ में आ रहा है कि ये बीस नंबर का गैप नहीं हो सकता। एक तो number of candidate compare to last year के कम है, और दूसरी बात आपको जो ये बता रहा हूँ डेंसिटी वाला बात, आप इसको लेके चलो कि इतने का पंद्रह नंबर तक के बीच में आप हज़ार अठारह सौ दो हज़ार लोग एलिमिनेट हो जाएंगे। हम वर्स्ट केस लेके चल रहे हैं, कोई लोग छोड़ नहीं रहा है, C H S L C G L उन्नीस का भी रिजल्ट नहीं है, सब पहुंच गए तब हम लेके चल रहे हैं। तो मेरे हिसाब से यार ये कट ऑफ जा सकती है you are की दो सौ सैंतीस से दो सौ अड़तीस के बीच में, और ओ बी सी की ये, एस सी की ये, एस टी की ये। गैप मैंने क्या मेंटेन करा है, छः से सात नंबर का इसके बीच में, बाईस से पच्चीस नंबर तक का रहता है, और एस सी एस टी के बीच में दस नंबर का रहता है। अब ई डब्ल्यू एस वाले फिर से लड़ने मत लग जाना, आप अपना ओ बी सी के आसपास देख लीजिए लास्ट अठारह वाले के हिसाब से, क्योंकि डेटा बहुत हो जाता है एनालिसिस करना थोड़ा, क्योंकि देखो ई डब्ल्यू एस एक ऐसा चीज़ है कि लास्ट ईयर आया था और उसमें थोड़ा सा जब बनती है ना थोड़ा सा वो, तो आप परेशान हो जाते हो, फालतू का पूरा डेटा ख़राब हो जाता है। तो मैंने बस बता दिया ओबीसी के आसपास देख लीजिएगा लास्ट ईयर के कट ऑफ के हिसाब से। बाकी मेरे हिसाब से यार यही रह सकता है। पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि सीट वेस्ट ना जाए यार, क्योंकि मैंने जो दर्द देखा है अठारह वाला, किसी ने क्योंकि मैंने डायरेक्ट लोगों से कनेक्ट रहा हूँ, सी जी एल अठारह से पोस्ट प्रेफरेंस में गाइड करते आ रहा था, सी जी सी जी एल अठारह कवर किया, टेन प्लस टू अठारह कवर किया, उसके बाद सी जी एल उन्नीस कवर किया। लोगों से बहुत कनेक्टिविटी रही, लोगों से बातें हुई फ़ोन पे, लेकिन ये जो दिक्कतें गुजरी टेन प्लस टू वाला वो बहुत बुरा था। आप और हुआ ये कि कोई दिक्कत नहीं होती, लेकिन जो सीट वेस्ट गए ना तो वो बहुत गलत किया, राइट। अपने व्यूज़ जरूर लिखिए कमेंट सेक्शन में, मार्क्स जरूर लिखिएगा। कोई दिक्कत है, कहीं कुछ लग रहा है आपको कि हाँ यार ये ऊपर नीचे हो गया, आपका एनालिसिस जरूर डालें कमेंट सेक्शन में। हो सकता है हमारे तरफ से, मैं कोशिश करता हूँ कि जितना सिंपल, जितना आसान भाषा में हो सके चीज़ें आप तक रख पाऊँ। मेरी जो थॉट, हो सकता है एक दो नंबर ऊपर नीचे हो। और एक चीज़ आप भी जानते हो, ये पोस्ट आपको लाइफ टाइम लेके कंटिन्यू नहीं करने वाली, ये सब आप जानते हो, राइट। तो इसीलिए आपको आगे रहना है, कंटिन्यू करके रखना है। एक बैकअप पोस्ट है, बहुत अच्छी पोस्ट है बैकअप के लिए, आपकी अर्निंग के लिए एक, एक सोर्स, एक सहारा बन जाता है। बाकी आपको अपनी कंटिन्यूटी रखनी है, सीजीएल निकालना है अगर आप एसएससी दे रहे हो तो एक अच्छे ग्रेड पे की तरफ देखना है, राइट।